नमस्कार। कहीं आप तो अनजाने में अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचा रहे हो। बहुत से लोग ऐसे होते हैं, बातों ही बातों में मतलब उनको लगता है कि मैं मैं अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचा रहा हूं, इससे दूसरों को नुकसान हो रहा है, बट वो गलत होते हैं, दे आर रॉन्ग. क्यों? क्योंकि उनको पता नहीं है, वो पता ही नहीं है उनको कि मैं जाने अनजाने में अपने आप को नुकसान पहुंचा रहा हूं। कुछ ऐसी आदतें हैं, उनको आप रिमूव रखना अपने आप से। आपको लगेगा यार इसमें मेरा नुकसान नहीं हो रहा, लेकिन हो रहा आपका नुकसान होगा। जाने अनजाने में इंसान अपने आप को नुकसान पहुंचाता है। और वो कौन सी आदत है पता? खुद की गलती के लिए बार बार बहुत सोचना। ठीक है, मान लो आप इंसान हो, इंसान से गलती होती है, आपसे भी गलती होगी, लेकिन आप क्या करोगे? रिग्रेट करोगे, बार बार सोचोगे, बार बार अपने आप को पछताओगे कि यार मैंने ये गलती क्यों की, मैं ये गलती नहीं करता तो वो होता, मैं होता। दिमाग में इतना बड़ा लोड भर लेता है इंसान के, बस वो गलती के बारे में ही सोचता है। ध्यान रखना कि इंसान गल-, गलतियों का पुतला है, गलती तो होगी आपसे, इतना मत सोचना। आप उसी को लेकर दिमाग में फिट बैठ दोगे यार मेरे से क्यों हुआ, क्यों हुआ, गलती हुई, फॉरगेट इट. हाँ, दोबारा उस गलती को मत करना और आगे मूव ऑन। गलती हुई, फॉरगेट इट, उससे सीख लें, आगे बढ़े। ज्यादा न सोचे, ज्यादा सोचोगे ना तो यह आपको नुकसान पहुंचाएगी, जाने अनजाने में आपको नुकसान पहुंचाएगी। आपको लगेगा कुछ नहीं, लेकिन आपके मन में गलत सोच भर देगी। काम टालने की आदत, आप काम टालते हो, बात बात अरे यार ये कल कर लेंगे, यार परसों कर लेंगे, कर लेंगे। आप क्या देख रहे हो, वाह यार कोई नुकसान, लेकिन ये आपको सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है। ये आपको, आप तो देखते हो कुछ नहीं यार, इतना बड़ा कोई नुकसान नहीं हो रहा। ये काम टालने की आदत तो आपकी बहुत, अभी करना है तो अभी करना है। कहता है ना कबीरदास जी क्या कहेंगे, काल करे सो अब कर, मतलब जो भी कार्य करना है तेरे को अभी करना है, तू परसों तरसों करेगा तो क्या पता वो परसों तरसों कहीं रह जाएगा। इसलिए काम टालने की आदत भी आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। गुस्से में तुरंत रिएक्ट करना बहुत से लोगों की आदत होती है, जब गुस्सा आ जाता है और तुरंत रिएक्ट करते हैं और बात कर देते हैं और फिर वापस नॉर्मल हो जाते हैं। ये आदत भी सुधार लेना, ये जाने अनजाने में आपको नुकसान। आप तो क्या कहो, लोग क्या कहेंगे, अरे यार दिल साफ है यार, मुंह पे कह देता, गुस्से में कुछ भी बात, अरे यार आपका ठीक है, आपका दिल साफ है, सब कुछ अच्छा है, आप कहते, लेकिन गुस्से में यार कभी कभी गलत बात भी निकल जाती है और सामने वालों को हर्ट कर जाती है, और वो याद रखता है, वो बोलता नहीं है। आप भूल जाओगे, आप कहोगे यार मेरी आदत है यार, रिएक्ट कर लेता हूँ गुस्से में। आप नॉर्मली कर लोगे, गुस्से में रिएक्ट कर लो, लेकिन सामने वाले को तो हर्ट करेगी। सामने वाला कहेगा ठीक है गुस्से में तो ऐसी बात कोई बोलता है क्या, गुस्से में तो आप किसी को जान भी ले लोगे, आप कहोगे यार बस गुस्से में यार ऐसे ही हो गया। What is this, are you fool.
गुस्से में रिएक्ट करना बंद कर दो, ये आपकी बहुत बड़ी गंदी आदत है और जाने अनजाने में आपको नुकसान पहुंचाती है, आपको पता ही नहीं चलता है। आपका बिहेवियर बैड बिहेवियर बनता है, लोग आपको पीठ पीछे बुराई करते हैं, लोग आपको खूब आलोचना करते हैं। दूसरों से तुलना, आप किसी को नहीं कह रहे हो, लेकिन मन ही मन जब दूसरों से तुलना कर रहे हो तो ये भी आप अपने आप को जाने अनजाने में नुकसान पहुंचाते हो। दूसरों से तुलना क्यों करनी है? आप अपनी जगह सही हो, वो अपनी जगह सही है। वो पैसे वाला होगा तो उसके घर पे होगा। आप भी तो मेहनत करिए, आप भी तो कोशिश करिए। दूसरों से तुलना करके अपने आप को नुकसान ना पहुंचाए। दूसरों से तुलना करोगे तो आपको नुकसान होगा, आपका दिमाग नेगेटिविटी से भर जाएगा और आप बार बार ये सोच के दुखी होके रहोगे, यार उसके और मेरे बीच में ऐसा क्यों है, उसके पास ऐसा क्यों है, ये सोच सोच के आप दुखी रहोगे। अपने इमोशंस को दबाना, आप भी अगर अपने इमोशन को दबाते हो तो ऐसा मत करना। कुछ बात है आपके मन में, कुछ बात आपको चुभ रही तो सामने कह दे, कहने से मन हल्का होता है। अगर आप बात मन में रखोगे तो आपका मन भारी होगा, और मन भारी होगा तो आप अकेले में घुट घुट कर मरोगे। ऐसा मत करना। कुछ भी बात हो, कुछ भी हो तो अपने इमोशंस को दबाना मत, उन इमोशंस को बाहर निकाल देना, मन हल्का होगा। तो ये कुछ आदतें हैं जो इंसान जाने अनजाने में अपने खुद को नुकसान पहुंचाता है। तो आप ऐसा मत करना, जाने अनजाने में खुद को नुकसान मत पहुंचाना, वरना लोग तो आपकी हंसी उड़ाएंगे और आप अपने आप को नुकसान पहुंचाते रहोगे।